पिछले 24 घंटों में राजस्थान, माद्यप्रदेश और उत्तरप्रदेश में भारी बारिश और बिजली गिरने की घटनाएं हुई है। बिजली गिरने से राजस्थान के कोटा और डोलपूर 0 में 7 बच्चों सहित 20 लोगों की मौत हो गई। जैपुर के पास अमेर किले में बिजली गिरने से 11 लोगों की मौत हो गई। पुरे उत्तरप्रदेश में 41 लोगों की और मध्यप्रदेश में 7 लोगों की बिजली गिरने से मौत हो चुकी है। प्रधान मंत्री मोधी ने ट्विटर पर लिखा बिजली गिरने से हुई मौत हो पर में स्तब्ध हू। उन्होंने शोक व्यक्त किया और पीड़ित परिवारों के लिए प्रत्य एक को 2-2 लाख रुपए की अनुग्राह राशी देनी की घोशना की। उन्होंने यह भी कहा कि घायलों को 50,000 रुपए दे जाएंगे। राजस्थान के मुख्य मंत्री अशोक गैलोट ने पीड़ित परिवारों को 5-5 लाख रुपए मुआवजा देने की घोशना की है। संख्य अधिक लग सकती हैं लेकिन यह आश्चर्य जनक नहीं है। राष्ट्य आपदा प्रबंदन प्रादिकरण की अनुसार गरच के साथ बिजली गिरने से कई लोगों की मौत हो सकती है। 2004 से भारत में हर साल बिजली गिरने से कम से कम 2000 लोग मारे गये है। खاشता बख़ल्दन कि मारे गिरने से कम25 लोगं की अनुसा प्राल बिजली गिनिकुत्मे बिजली गिरने से करें अ अनुसरें вес औ accelerate